वो आपकी प्रार्थना को सुनेगा, आपकी कराह को वो सुनेगा और आपके जीवन में आपकी प्रार्थना का उत्तर देगा।
आज प्रभु इनके फैमिलीज में आप हर एक दुख को दूर करें परमेश्वर। प्रभु इनकी सुधि ले और अपनी शांति को दे परमेश्वर पिता।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो प्रेस सेंटर में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह आपके आंसुओं को पोंछेगा। प्रभु यीशु मसीह आपके आंसुओं को पोंछेगा और वो जो कारण है जिसके कारण आज आप आंसू बहा रहे हैं, उस कारण को आपके जीवन से दूर करेगा। एक वचन हम लोग देखेंगे यशायाह की किताब उसका 30 अध्याय और 19 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
हे सिय्योन के लोगों, तुम यरूशलेम में बसे रहो, तुम फिर कभी ना रोओगे। वह तुम्हारी दुहाई सुनते ही तुम पर निश्चय अनुग्रह करेगा, वह सुनते ही तुम्हारी मान लेगा। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन इजरायलियों के लिए कहता है कि हे सिय्योन के लोगों, तुम यरूशलेम में ही बसे रहो, तुम यहीं पर रहो, तुम्हें अब रोना न पड़ेगा, फिर से तुम्हें रोना न पड़ेगा। परमेश्वर तुम पर अनुग्रह करेगा, तुम्हारी प्रार्थना को सुनेगा, तुम्हारे जीवन में तुम्हारी प्रार्थनाओं का उत्तर देगा और तुम्हें फिर से रोना न पड़ेगा। हो सकता है इससे पहले उन लोगों ने रोने में समय बिताया हो, क्योंकि उनके जीवन में संकट आया, मुसीबत आई, विपत्ति आई, वे लोग गुलामी में रहे। परंतु परमेश्वर का वचन अब उनसे वादा करता है, परमेश्वर उनसे वादा करता है कि तुम्हें अब रोना न पड़ेगा, तुम्हें अब रोने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि परमेश्वर उस रोने के कारण को ही तुम्हारे जीवन से दूर करने पर है। वो तुम पर अनुग्रह करेगा, तुम्हारी प्रार्थना को सुनेगा। दोस्तों, आज शाम में परमेश्वर का वचन आपसे भी कुछ इसी प्रकार से बात करता है। यदि आप परमेश्वर के वचन पर विश्वास करते हैं तो आज परमेश्वर का वचन आपसे कहता है कि वो आपके आंसुओं को पोंछ देगा, वो उस कारण को आपके जीवन से दूर कर देगा जिसके कारण आप रो रहे हैं। हो सकता है आप इस समय समस्याओं में हो, मुसीबत में हो, बीमारी में हो, किसी दर्द में हो, किसी भी कारण से आप अपने आंसुओं को बहा रहे हो, परमेश्वर के सम्मुख रो रहे हो, तो परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं तेरे आंसुओं को पोंछ दूंगा और उस कारण को जिसके कारण तू रो रहा है उस कारण को ही तेरे जीवन से दूर कर दूंगा, ताकि तुझे फिर से कभी रोना ना पड़े, ताकि तुझे फिर कभी रोना ना पड़े, ताकि तुझे अपने आंसुओं को फिर कभी बहाना ना पड़े।
परमेश्वर आप पर भी अनुग्रह करेगा, वो आपकी प्रार्थना को सुनेगा, आपकी कराह को वो सुनेगा और आपके जीवन में आपकी प्रार्थना का उत्तर देगा। हम हन्ना के विषय में देखते हैं, उसके जीवन में एक कारण था रोने का, क्योंकि उसकी कोई भी संतान नहीं थी। वो रोती थी, उदास रहती थी, अपने आंसुओं से अपने बिस्तर को भिगोती थी। परंतु एक दिन वो परमेश्वर के भवन में गई और उसने परमेश्वर के सम्मुख अपने आंसुओं को बहाया। और जब उसने अपने आंसुओं को बहाया, परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर ने उसी समय उसकी प्रार्थना को सुन लिया। बाइबल कहती है फिर कभी वो उदास नहीं हुई। परमेश्वर ने उस कारण को जिसके कारण वो रोती थी उसके जीवन से दूर कर दिया और उसे एक संतान दे दी। अब उसका जीवन खुशियों में है, आनंद में है। दोस्तों, इसी प्रकार से प्रभु आपके जीवन में भी करेगा। आपको आंसुओं को परमेश्वर पोंछ पोंछ डालेगा और आपके जीवन के उस कारण को जिस कारण आप रो रहे हैं उसको ही आपके जीवन से दूर कर देगा। सो दोस्तों, प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत से आशीष दे। आमीन।
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
प्रेज़ the Lord. मेरा नाम सोनिया है, मैं उड़ीसा से बात कर रही हूँ। मेरी गवाही यह है कि इस साल मैंने ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया था और एग्ज़ाम के रिज़ल्ट के टाइम पर मैं फ़ेल हो गई थी। तो इसके बाद पापा ने मेरे लिए prayer की। मैंने prayer सेंटर में कॉल करवाई और अपने लिए prayer करवाई। prayer के बाद मैंने अपना रिज़ल्ट रीचेकिंग के लिए डलवाया। रीचेकिंग के बाद आज प्रभु की कृपा से मैं बहुत अच्छे नंबरों से पास हुई हूँ। प्रभु ने मुझे अपने उम्मीद से ज़्यादा दिया है, इसलिए मैं प्रभु का और आपका और आपकी पूरी टीम का धन्यवाद करती हूँ।
सो हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए। मैं आशा करती हूँ कि आप सबने प्रभु के वचन को सुनकर आशीष पाई है। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी दयालु हमारे प्यारे पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं परमेश्वर कि आप ये सुंदर सी शाम हम सब के जीवनों में जोड़ी है। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ पिता कि आज हम सब जीवितों की पृथ्वी पर जीवित हैं प्रभु, और तेरी उपासना कर पा रहे, तेरी महिमा कर पा रहे प्रभु, अपनी बातों को प्रभु तेरे आगे रखने के लिए प्रभु हर एक जन प्रभु तेरे सम्मुख उपस्थित है। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु कि आज आपने हर एक के मन को तैयार किया परमेश्वर कि वो आपकी उपस्थिति में आए, आपसे बातचीत करे परमेश्वर, और आपकी दुहाई को दे परमेश्वर पिता। सच में मेरे परमेश्वर प्रभु आप अनुग्रहकारी हैं पिता परमेश्वर, आप न्यायी परमेश्वर हैं मेरे खुदा। आप अपने लोगों की सहायता करते परमेश्वर, उनकी सुधि लेते प्रभु, उनके दुखों को दूर करके उन पर अनुग्रह करते परमेश्वर पिता, उनके आंसुओं को पोंछते परमेश्वर पिता। और मैं धन्यवाद करती हूँ पिता कि हम ऐसे परमेश्वर के उपासना करते हैं, जो हमारे आंसुओं को पोंछता है, जो दुखों को दूर करता है, जो प्रभु मन को चंगा करता है। हाँ मेरे परमेश्वर, तू ऐसा परमेश्वर प्रभु, हम तेरी महिमा करते हैं, तारीफ करते हैं, प्रशंसा करते हैं प्यारे परमेश्वर। हर एक जन प्रभु अपने हृदय से प्रभु तुझे धन्यवाद आज की शाम में प्रभु दे रहे हैं पिता, कि वो दिन भर में सुरक्षित रहे प्रभु, बहुत से काम उनके बने प्रभु, बहुत सी भलाइयां प्रभु तूने अपने लोगों के जीवन में दिखाई खुदा। उन सारी बातों के लिए प्रभु जो भाई बहन धन्यवादित है प्रभु, इन धन्यवाद की भेंटों को प्रभु तेरे आगे रखते खुदा, और प्रभु आप इन धन्यवादित बलिदानों को प्रभु ग्रहण करें मेरे खुदावंद। धन्यवाद करते प्रभु जी आज की सुंदर शाम में प्रभु हर एक की प्रार्थना का उत्तर आप दे मेरे परमेश्वर। जो कुछ भी आज ये आपसे मांग रहे हैं पिता और मांगने जा रहे हैं प्रभु, जो कुछ भी बोलने जा रहे हैं खुदा, आज आप सुने परमेश्वर और उत्तर हाँ आमीन में दे प्रभु। आज आप इन भाई बहनों पर, इनके परिवारों पर और जिन लोगों के लिए ये प्रार्थना कर रहे हैं उन पर आप अपने अनुग्रह को करें खुदा, अपनी दया की दृष्टि उन पर करे प्यारे परमेश्वर। मेरे प्रभु आज के वचन का हम अपने जीवनों में आदर करते हैं और उसे रिसीव करते परमेश्वर, कि जिस प्रकार प्रभु आपने वचन में इस बात को कहा कि अब से और फिर कभी तुम न रोगे, मैं तुम्हारे आंसुओं को पोंछूंगा। और सच में परमेश्वर आप ऐसा ही करने वाले परमेश्वर हैं और आप अपने अनुग्रह को सदा के लिए बनाए रखते परमेश्वर पिता। इस समय प्रभु जितने भाई बहन प्रभु दुख में है, शोक में है प्रभु, निराशाओं में है प्रभु जी, उनके परिवारों में समस्याएं हैं प्रभु जी, जिस कारण प्रभु बहुत ज्यादा चिंतित है प्रभु, घबराए हुए हैं प्रभु, रो रहे हैं पिता कि क्या वो करे, आगे उन्हें कुछ भी नजर नहीं आ रहा है परमेश्वर। तो आज इस वचन के अनुसार प्रभु आज आप उन्हें ढाढ़स देते परमेश्वर कि तुम फिर कभी न रोगे और मैं तुम्हारी दुहाई को सुनूंगा और तुम पर निश्चय अनुग्रह करूंगा। हाँ परमेश्वर, ये व-, ये वचन को पिता ये भाई बहन अपनी परिस्थिति के विरोध में प्रोक्लेम करने पाए। होली स्पिरिट आप इनकी सहायता और मदद करें। धन्यवाद करते परमेश्वर, तूने अपने लोगों को पिता, अपने बेटे बेटियों को परमेश्वर पिता अपने पवित्र आत्मा से, वो सत्य के आत्मा से भरा है परमेश्वर पिता, ताकि प्रभु तेरे जो लोग हैं परमेश्वर प्रभु वो तेरे वचन के उस सत्य को अपने जीवन में रिसीव करें और उसके अनुसार चलें और प्रभु उस पर विश्वास करते हुए इस बात का भरोसा वो करने पाए कि जिस प्रकार प्रभु ने वचन में कहा है वो बात उसने मुझसे कही है। हाँ परमेश्वर पिता, ये बात आज अपने इस बहन से, इस भाई से और जितने लोग हमारे साथ इस प्रार्थना में शामिल हैं और वो ऐसी परिस्थितियों में गुजर रहे हैं जब वो दुख, दुख में है, जब वो रो रहे हैं, जब वो निराश है, जब वो अपनी परिस्थितियों को देखकर, फैमिली को देखकर, बच्चों को देखकर, बहुत कुछ जो उनके जीवन में चल रहा है प्रभु से देखकर वो निराश है, रो रहे हैं खुदा, तो आज आप उन्हें ढाढ़स बंधाते हैं। आज आप उन्हें वचन के द्वारा आशीष देते हैं परमेश्वर कि सुन, आप उनकी दुहाई सुनते ही उन पर निश्चय अनुग्रह करेंगे। हाँ परमेश्वर, मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु जी।
आज प्रभु इनके फैमिलीज में आप हर एक दुख को दूर करें परमेश्वर। प्रभु इनकी सुधि ले और अपनी शांति को दे परमेश्वर पिता। मेरे प्रभु इनके जॉब के क्षेत्र में परमेश्वर पिता, प्रभु निराशाओं के क्षेत्र में परमेश्वर पिता, आप इनकी सुधि ले मेरे परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, क्योंकि प्रभु जो तुझ में बना होता है प्रभु जी, वो प्रभु यीशु तुझ में फलवंत होता है प्रभु। और जब इन्होंने तुझ में, अ, प्रभु तुझ में अपनी बातों को रखा है परमेश्वर, तो प्रभु तू ही इन्हें प्रभु, प्रभु स्थिर कर प्रभु, सामर्थ्य दे प्रभु, और प्रभु इनके आंसुओं को पोंछ परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते प्रभु जो कुछ भी आज इनके प्रार्थना विनती है प्रभु, जब ये निराश है प्रभु कि परिवारों में कलेश, लड़ाई झगड़े और मन मिटाव है, बच्चे गलत रास्ते में है, बुरी संगति में है, अनाज्ञाकारिता उनके जीवन में है, कोई भी जॉब नहीं, कोई भी लाइफ पार्टनर नहीं, बच्चे की आशीष नहीं, घर की आशीष नहीं, और आत्मिक जीवन में उतार चढ़ाव आ रहे हैं प्रभु, ऐसी परिस्थिति में जब ये भाई बहन है पिता, तो मैं प्रार्थना करती हूँ पिता इनकी प्रार्थना सुने और इन पर निश्चय अनुग्रह करे मेरे परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु आज की शाम में प्रभु विशेष रूप से प्रभु जितने भाई बहन प्रभु इस समय डरे हुए हैं प्रभु, घबराए हुए प्रभु, चिंतित है, उनका मन व्याकुल है, मेरे परमेश्वर तेरा वचन, तेरा वचन कहता है कि तुम्हारा मन व्याकुल ना हो, तुम बिल्कुल भी ना डरो। हाँ परमेश्वर पिता, आप इनके साथ में हैं, इनकी व्याकुलता, इनके डर को दूर करें और आज रात में अच्छी नींद से इन्हें सुलाए परमेश्वर पिता। मेरे प्रभु बुरे सपनों से छुटकारा दीजिए और अपने दर्शनों के द्वारा बातचीत कीजिए। इस समय जितने लोग बीमार हैं परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ प्यारे प्रभु जी, आप उन्हें छू लें और चंगा करें परमेश्वर पिता। मेरे खुदावंद हर प्रकार के रोग, दुर्बलता, कमजोरी से उन्हें आजाद करें प्रभु जी। उनके अंदरूनी अंगों को छुए पिता, इनके हार्ट प्रॉब्लम दूर हो जाए, lungs problem, liver, pancreas, kidney Yeshu Masih के नाम से हील हो जाए। जिन्हें प्रभु यीशु मसीह गुप्त रोग है, यीशु के नाम से प्रभु जी आप उन्हें उस रोग से छुटकारा दे प्रभु। एलर्जी, इन्फेक्शन से छुटकारा दे प्रभु जी। इनकी हड्डी हड्डी मांस नसों को आप चंगा करें परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, आपने इन्हें छुआ और चंगा किया परमेश्वर पिता। सर से लेकर पैरों तक आपने इन्हें चंगा किया परमेश्वर। मेरे खुदावंद जिन्हें भी प्रभु इस समय आई फ्लू हो रहा है पिता परमेश्वर, यीशु मसीह के नाम से प्रभु आई फ्लू की बीमारी यीशु के नाम से नष्ट हो जाए प्यारे परमेश्वर पिता। ये-, यीशु मसीह उनकी आंखों को आप चंगा करें परमेश्वर पिता। Thank you Lord father. धन्यवाद करते प्रभु, हर एक रोग, बीमारी, दुर्बलता, कमजोरी से आपने आजाद किया, क्योंकि आपका वचन इस बात को कहता है कि मैंने आप तुम्हारी दुर्बलताओं को ले लिया और तुम्हारी बीमारियों को उठा लिया। मैं धन्यवाद करती हूँ परमेश्वर कि आपने इनके रोग, दुर्बलता, कमजोरी को अपने ऊपर लेकर प्रभु आपने इन्हें चंगाई दी है और परमेश्वर तेरा पवित्र वो चंगाई भरा लहू इनके अंदर बहता है परमेश्वर, और ये चंगे हैं। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु, धन्यवाद करते प्रभु। आज जितनी भी प्रार्थना विनतियां यूट्यूब कमेंट्स, Instagram, Facebook, Telegram के माध्यम से, टेक्स्ट मैसेज के द्वारा, फोन कॉल के माध्यम से तेरे लोगों ने आज की शाम में भेजे हैं प्रभु, मैं धन्यवाद करती हूँ कि प्रभु जो दुहाई उन्होंने आपकी दी है, जो प्रार्थना उन्होंने आपके सामने रखी है प्रभु, आप उन पर निश्चय अनुग्रह करेंगे। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, सब कुछ आपके हाथों में देते हैं परमेश्वर। और जितने भाई बहन मेरे परमेश्वर पिता हमारे साथ पिता, पिता परमेश्वर सेवा कार्यों में सहभागी बन रहे पिता, मैं धन्यवाद करती हूँ कि वो आपके राज्य के उन्नति के लिए, आपके राज्य को बढ़ाने के लिए खुदावंद तेरे दूसरे आगमन की तैयारी में है खुदा। मैं प्रार्थना करती हूँ उन्हें ब्लेस करे पिता, जिन्होंने आपके राज्य में बोया है उन्हें भी आप फलवंत आशीषित करे, बरकतें और बहुतायत की आशीष और भरपूरी प्रभु इन भाई बहनों के जीवन में होने पाए। कोई भी कर्जा, कोई भी प्रभु घटी कमी इनके जीवन में ना रहे प्यारे परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ, मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे परमेश्वर, मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु कि इन भाई बहनों ने प्रभु जी जो तेरे भजन के द्वारा परमेश्वर आशीष पाई परमेश्वर, और बहुतों तक परमेश्वर इस भजन को, अ, बांटा परमेश्वर प्रभु। हम प्रभु उन्हें, उन भाई बहनों को आशीष देते हैं पिता, और धन्यवाद करते हैं प्रभु कि प्रभु 1 लाख लोगों तक परमेश्वर पिता ये भजन पहुंचा है प्रभु, और उन लोगों ने सुनकर प्रभु तेरे नाम की महिमा की है। मैं धन्यवाद करती हूँ। सारी बातों में आदर, महिमा और जलाल आपको देते हैं। प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन। यदि आपने प्रार्थना और वचन के द्वारा आशीष पाई है तो यूं ही हमारे साथ में सुबह शाम की प्रार्थना में शामिल होएं और अपने प्रार्थना विनतियों को भेजें ताकि, ताकि हम और हमारी टीम मिलकर आपके लिए प्रार्थना कर सके और अपनी गवाहियों को जो इस प्रार्थना के द्वारा आपके जीवन में कार्य हुआ है जरूर से हमें भेजें, ताकि आपकी गवाही और लोगों तक जब पहुंचाई जाए तो वो भी आपकी गवाही को सुनकर आशीषित हो सके। सो प्रभु आप सबको आशीष दे। जय मसीह की।